हेलो बच्चों, welcome to PVR study. आपको पता है कक्षा दस के NCERT mathematics आप लोग पढ़ रहे हैं और एक्सरसाइज आपका चल रहा है इस समय thirteen point three. Thirteen point three question number कौन सा चलेगा पता है आपको? क्वेश्चन नंबर आठवां। और आज इसी आठवें क्वेश्चन के साथ आपका ये चैप्टर भी ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद फिर आप एक नया चैप्टर पढ़ेंगे कल थर्टीन पॉइंट फोर, ठीक है। क्वेश्चन हिंदी में मैं दिखाऊंगा, इंग्लिश में आप लोग बोलिएगा, मतलब सुनिएगा और समझने की कोशिश करिएगा। ये एक नहर और सिंचाई से संबंधित क्वेश्चन है। कह रहा है कि एक छः मीटर चौड़ी और 1.5 मीटर गहरी एक नहर में 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से पानी बह रहा है। मतलब नहर देखे हो आप, जैसे नदी होती है उसी तरह से कुछ। तो कह रहा है कि 30 मिनट में ये नहर कितने क्षेत्रफल की सिंचाई कर पाएगी, जबकि सिंचाई करने के लिए 8 सेंटीमीटर गहरे पानी की आवश्यकता होती है। भाई कहीं पानी अगर सींचा जाता है, किसी खेत में भरा जाता है, तो वो क्यूबाइड फॉर्म में भरता है। कोई खेत है अगर उसमें पानी भरेगा तो ऐसे तो भरेगा ना। तो 8 सेंटीमीटर मतलब लगभग इतना मान लो गहरा पानी की ज़रूरत होती है। लेकिन वो नहरा जो है वो डेढ़ मीटर गहरा है। डेढ़ मीटर का मतलब जान रहे हो, खोपड़ी बराबर होगा लगभग, इतना बड़ा है। तो आप इसे समझने की कोशिश करिए, मैं आपको इंग्लिश में बता रहा हूँ। क्वेश्चन इंग्लिश में सुन लीजिए। कह रहा है water in a canal six metre wide and one point five metre deep is flowing with a speed of ten kilometre per hour, how much area will be irrigate in thirty minute if eight centimetre of standing water is needed. Standing water का मतलब भरना है, यानी आठ सेंटीमीटर ऊंचाई तक पानी भरना है उस खेत में, उससे ज़्यादा नहीं, नहीं बूड़ जाएगा, डूब जाएगा सब। लिखिए जो दिया लिखिए। देखिए ये कैनल का एक चित्र आपको दिख रहा है नहर का। कुछ इस तरह से नहर होती है जिससे सिंचाई किया जाता है। अगर आपने देखा होगा पानी आता है तो इसकी गहराई ज़्यादा होती है। देखो इसमें ढेर सारा पानी इकट्ठा होता है जो आपको दिख रहा है ना, लेकिन जो खेतों में भरा जाता है पानी वो कुछ ऐसे भरा जाता है, जबकि ये पानी नहर से भी खींचा जाता है, ऐसे पाइप से निकलता है और ट्यूबवेल से भी चलता है। तो खेतों में देखो इतना इतना पानी भरा जाता है, बस इतना इतना ऊंचा ना, लेकिन नहरों में खूब बड़ा बड़ा मतलब गहरा गहरा पानी होता है, खूब सारा सारा ढेर सारा पानी होता है जैसे देख रहे हो। तो यही इस क्वेश्चन का पूरा मतलब है, क्या करना है। चलिए लिखिए, दिया है जो दिया है उनको मैंने लिख दिया सिंपल सिंपल वाला। इसमें एक चीज़ समझने वाली है। देखो साथियों, बी यानी इसकी विड्थ तो सिक्स मीटर है जो चौड़ाई, ठीक है, गहराई मतलब ऊंचाई, ठीक है, डेढ़ है मीटर में। स्पीड जो दिया है ना बाबू, इसको समझो, ये आपकी नहर की लेंथ हो जाएगी। कैसे हो जाएगी? कह रहा है कि दस किलोमीटर पर घंटे, यानी एक घंटे में दस किलोमीटर। तो आप कह सकते हो कि साठ मिनट में मतलब एक घंटे में ये दस किलोमीटर यानी दस हज़ार मीटर जो है वो बह रही है। साठ मिनट में दस हज़ार मीटर बह रही है। तो ये तीस मिनट में कितना बहेगी? पाँच हज़ार मीटर बहेगी ना तीस मिनट में। क्यों? क्योंकि हमें तीस मिनट में ज्ञात करना है कि चाल से बह रही तो तीस मिनट में कितने क्षेत्रफल की सिंचाई कर पाएगी, तो तीस मिनट में यह पाँच हज़ार मीटर आगे बढ़ जाएगी, है ना, समझ रहे हो? लेकिन इतना ही सही काम नहीं चलने वाला है, इसमें अभी कुछ हम लोग और करेंगे। लिखो, चूंकि सौ सेंटीमीटर बराबर वन मीटर, यहाँ आप लिखो सौ सेंटीमीटर बराबर वन मीटर होता है, इसलिए यहाँ पर लिखो आठ सेंटीमीटर। हमें क्या करना है, आठ सेंटीमीटर गहराई की सिंचाई करना है, इसको हम मीटर में बदल लेंगे, ठीक है बबुआ। तो आप एक काम करो, पहले एक का निकाल लो, एक सेंटीमीटर बराबर एक बटा सौ मीटर, ओके। इसलिए नीचे लिख लो आठ सेंटीमीटर बराबर आठ गुणे एक बटा सौ, ये क्या हो गया मीटर। यानी हमें इतना ऊंचाई की क्या करना है, सिंचाई करना है। ये मैंने मीटर में क्यों निकाला, इसलिए क्योंकि नहर जो जा रही है वो मीटर के मतलब दिया गया मीटर में, ये सब मीटर में दिया है, तो सिंचाई जो हमें करना था वो सेंटीमीटर में बोल रहा था, उसको मैंने मीटर में कन्वर्ट कर लिया। ओके डन, चलो इसको लिखो फटाफट। ये सिंचाई करने वाली ऊंचाई है, इसको हल बना करो, ऐसे रख दिया जाएगा। देखिए चूंकि नहर के पानी से सिंचाई हो रही है तो नहर का जो वॉल्यूम होगा आयतन होगा, और जो क्षेत्र हमें सींचना है उसका वॉल्यूम दोनों बराबर होगा, क्योंकि पानी जा करके नहर से खेत में जा रहा डायरेक्ट, समझ रहे हो? तो दोनों का वॉल्यूम हम इक्वल कर देंगे और हमें जो निकालना वो मिल जाएगा। इधर लिखिए, क्या लिखोगे, दोनों का बराबर होगा तो आप चाहे तो ऐसा लिख लीजिए, लिखिए चूंकि नहर के पानी से खेत की सिंचाई हो रही है इसलिए नहर का आयतन सींचे जाने वाले खेत के आयतन के बराबर होगा। कुछ लोग कहेंगे खेत का आयतन निकालेंगे कि क्षेत्रफल निकालेंगे, भैया अब तक तो हम खेत का क्षेत्रफल निकालते थे, सही बात है, लेकिन खेत में साथी मेरे जब पानी भरा जाएगा तो पानी ऐसा नहीं कि वो एक पट्टी जैसे फैल जाएगा, पानी जितना ज़्यादा भरेगा ऐसे ऊपर उठता जाता है ना। मान लो किनारे बड़ी बड़ी मेड़ बंधी है तो पानी ऐसे ऐसे भरता चला जाएगा ना, तो क्यूबाइड के फॉर्म में पानी भरेगा, उसका हम आयतन निकालेंगे, ठीक है। तो लिखो एरिया मतलब क्षेत्रफल इंटू आठ बटा सौ, आठ बटा सौ ये वो ऊंचाई है जितना हमें क्या करना था, सिंचाई करना था, ठीक है। नहर वाले में बात करें तो नहर की क्या हाल चाल है, वन पॉइंट फाइव मीटर, इसे अगर हम सेंटीमीटर में बदलेंगे तो कितना आएगा, ये सेंटीमीटर में दिया था ना, तो ये पंद्रह सौ सेंटीमीटर आएगा। क्लियर? चलो इनके मान रख दो, लेकिन आप पंद्रह सौ का करोगे, जैसे है वैसे लिख दो ना, जैसे है वैसे लिखो फटाफट। चलो।
हाँ, तो ये जैसे है वैसे लिख दीजिए, इसमें कुछ भी मत करिए, कोई चेंजिंग मत करिए, इसको हटाइए। आइए, इसकी जो लंबाई है यानी हम क्या कर रहे हैं इधर साइड में, नहर की वॉल्यूम निकाल रहे हैं, लेंथ ब्रीथ एंड हाइट। इसकी लेंथ अभी जो हमें मिली है वो कितना मिली है जानते हो भाई? वैसे तो मिली है पाँच हज़ार, यही तो तीस मिनट में था ना, पाँच हज़ार गुणे और क्या था वन पॉइंट फाइव इसकी हाइट थी, तो लिख लो फिलहाल के लिए पाँच हज़ार गुणे ब्रीथ मतलब छः मीटर, तो इसे छः गुणे वन पॉइंट फाइव, ये सभी मीटर में है। इनको हल करिए। हमें क्या करना है, एरिया निकालना है, उस एरिया को कुछ नहीं रखना है, वो सीधा सीधा आ जाएगा। चलो अब ये एरिया बराबर क्या हो जाएगा, इधर से इधर जाएगा, भाग में आएगा, ये पलट जाएगा। इसका मतलब क्यों, पाँच हज़ार गुणा छः गुणा वन पॉइंट पाँच, तो ये पलट जाएगा भैया, मल्टीपल में कर दो सौ बटा आठ। क्यों, सही जा रहा है कि नहीं? पहले एक बार बताओ मुझे, ये कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या? बोलो। कोई गड़बड़ नहीं हो रहा है, लिखो लिखो, इसको हल करते हैं। अब सरलीकरण करते हैं, क्वेश्चन स्क्रीन से रफा कर दीजिए, दफा कर दीजिए। चलिए आइए इनको हल करेंगे। पाँच हज़ार ऐसे लिख देंगे, छः गुणा पंद्रह बटा दस इसको लिखा जा सकता है, इसमें कोई बुराई नहीं है। ये सौ बटा आठ। अब देखो यहाँ एक काम कर लो, जीरो से एक जीरो कट जाएगा, आप इनको आप काट सकते हो अगर काटो तो, दो से काट दो, दो चौका आठ, दो तिहाई छः, ठीक है, पक्का हो रहा है ना, मस्त हो रहा है। अब देखो क्या कर सकते हैं, इसको एक काम और भी कर सकते हैं, वो क्या है भाई, हल करना है, कैसे भी करके आप सिंप्लीफाई कर लो, बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है। चलो इनको भी चार से हम काट सकते हैं तो ये पच्चीस आएगा। फाइनल में आपका ये आ रहा साथी मेरे पाँच सौ, ये आपका काट के रखे हो तो आप तीन आया था, और पंद्रह में गुणा कर लो पैंतालीस, और ये गुणा हो जाएगा आपका पच्चीस। इन सब का आप एक बार मल्टीपल करोगे फटाफट तो आपका जो भी आएगा लगभग इतना आएगा, कितना सेंटीमीटर क्यूब, ये आंसर आएगा। क्योंकि इसमें कुछ पूछा नहीं है कि क्या कैसे किसमें लिखना है, जो भी आए वैसे लिख दीजिए, ठीक है। एनी डाउट किसी को बोलो नहीं ना, फटाफट नोट कर लीजिए, कुछ भी कहना है तो बोलिए। इस तरह से आपका एक्सरसाइज 13.3 का जो है वो खात्मा होता है। इसमें का लास्ट क्वेश्चन आप लोग होमवर्क कर लेंगे। मिलते हैं फिर अगली एक्सरसाइज में, अगली क्लास में। कुछ बच्चे जुड़े हैं जो कमेंट कर रहे हैं, मैं उनका नाम बोल देता हूँ, काफ़ी परेशान रहते हैं वो लोग। बिल्कुल परेशान ना हुआ करो, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो।
देखिए अखिलेश जी जुड़े हैं, अखिलेश का कमेंट आ रहा है हमारे पास, रागिनी ठाकुर का कमेंट आ रहा है, मोहित शर्मा का कमेंट आ रहा है, ये बोल रहे हैं त्रिकोणमिति अलग से पढ़ाएंगे। हाँ बेटा, जब ये क्लास चलेगा सब पढ़ाया जाएगा। राहुल यादव, शिवम, मनोज यादव और काव्या, अशोक कुमार, हरीश सिंह, आनंद निषाद, सबका कमेंट आ रहा है। जो पूरा समय क्लास में हमारे साथ जुड़ा रहता है उसका नाम हम जरूर बोलते हैं, और जो आता है और जाता है, आता है जाता है, उसका नाम नहीं बोला जाता। इसलिए रोज़ क्लास में आओ, रेगुलर जुड़ो, हम आपको ज़रूर देखते रहते हैं। कुछ भी कमेंट करो, सब देख रहे हैं।